कितना भी कुरे दो लाख माथा पटको एक नहीं, दो नहीं, सैकणों चक्कर लगा लो लेकिन इस सरोबर की पहली सुलजना तो दूर, समझ में भी नहीं आती ये कहानी है हिमाले के एक कुंड की कुंड में दबे रहस्यों की रहस्यों के तार की उसके जन्जाल की जिसने पिछले असी सालों से भारत, जर्मनी, अमेरिका, इंग्लेंड समेथ, दुनिया भर के तमाम वैज्ञानिकों को उल्जा रखा है ये है समुद्र तल से सोला हजार फीट की उचाई पर संसार की सबसे रहस्यमई जीव, रूप कुंड पहले आप इसका रहस्य समझेए, जब पहाडों में ठंड थम जाती है, पर पिघलने लगती है, तब ये कुंड इंसानी अस्थियां उगलने लगता है अस्थियां बहुत पहले से पढ़ी हुई है, ये बहुत सारी बैगे दिख गए थे तो उन्हें इसका पता अभी भी कुछ ही नहीं से ला नजाने कितनी बार सफाई हुई, जाल डाल कर सब बाहर निकाल लिया गया, लेकिन बर्फ पिघलते ही अस्थियां वापस सता पर तैरने लगती है ये रुपण में यहां बहुत बार हमने सपाई करी थी, सब लोगों नहीं गाउले में सपाई करी थी, लेकिन फिर भी ये पता नहीं कहां से इतनी सारी अस्थिया आजारी फिर से कुंड में किसके अवशेश हैं? कहां से आए? बार-बार सफाई के बावजूद ये फिर कैसे आ जाते हैं? अस्तिया केवल जील में ही क्यों पाई जाती है? आसपास कहीं और क्यों नहीं? नहीं कुछ सवालों के साथ मैं भी रोप कुंड के बिलकुल घरीब पहुँच गया हूँ और अब देखता हूँ कि इस रहस्य को मैं कितना सुझा पाता हूँ जब वैज्ञानिक कुछ नहीं कर पाए तो हम क्या कर लेंगे? ये सोचने वाले इस शोग को अंत तक जरूर देखें कहानी का अंतिम अध्याय चौकाएगा अब तक के हर परीक्षा हर पड़ताल को पलट कर रखतेगा हमें कुछ ऐसा दिखा सामने ये कितना बड़ा कुंद लग लगा है ऐसा सुना कुछ ऐसा मिला जिस पर अब तक किसी की निगाह नहीं पड़ी थी तो तैयार हो जाईए दुनिया के सबसे रहस्यमय कुंड के रहस्यों को सबसे करीब से देखने के लिए जहां दिखने वाला है अब तक का सबसे हैरान कर देने वाला द्रिश्य सफर उत्राखंड में चमोली के वाना जंगल से शुरू हुआ अभी रूपकुंड हमसे 25 किलो मीटर दूर था 25 किलो मीटर आकड़ा सुनने में कम लगता है लेकिन हम जितनी उचाई पर थे और हमें जहां जाना था उसके लिए इस 25 किलो मीटर रास्ते का हर मोड जिंदगी के लिए मौत से जूजने के बराबर था तक्रीबन 11,000 फीट की उचाई पर अब हम पहुच गए हैं यहां से आगे का रास्ता जो है वो गोग्याल में शुरू होता है कई सारे मान रास्ते में पढ़ेंगे और उसे पार करने के बाद हम रूपकुंद के करीब पहुच जाएंगे और कहते हैं कि रूपकुंद के बिल्कुल पहुंच कर एक बार आपको रुतना होता है एक लेकिन उस जगह तक पहुचने के लिए भी अभी अमें तक्रीबन 6 से 7 घंते और पैदल चलने होगे। अभी 5000 फीट की चड़ाई बाकी थी, वो कुंड हिमाले में 16000 फीट की हाइट पर है, जिसे 1942 में एक ब्रिटिश वारिस रेंजर निखो जा था। उस समय सरोवर में 600 से 800 इंसानी अवशेश मिले थे, फिर गुथियां उलचती चली गई, इसे सुलझाने हम कुंड की तरफ जा रहे थे। अभी हमारा जो ट्रेक है, हमारो जो सफर है, वो जंगल वाले हिस्से के बिलकुल आखरी छोर पर है, अब इसके बाद जब हम आगे निकलेंगे, तो जंगल का हिस्सा पीछे छूप जाएगा, आगे वही हिस्सा आएगा जिसे बुग्याल कहते है। एक सुनसान जील में इनसानी अस्थियां सुनने में थोड़ा भयानक लगता है, देखने में थोड़ा विभत्स भी होगा, लेकिन जिसके रहसे ने 14 देशों के व्यज्ञानिकों को 80 सालों से उलजा रखा है, उस सरवर को एक बार देखना तो बनता है। हिमाले की तमाम खुबसूर्ती के बीच वो भी एक त्रिश्चम है, संसार की सबसे रहस्यमई जील का त्रिश्चम, इसे कैसे छोड़ देते? संयोग से जंगल में एक शक से बुलाकात हुई, ये ट्रेकर्स को उस जील तक ले जाने का काम करते हैं, इसने बताया कि उस जील में जितनी अस्थियां दिखती हैं, उससे ज्यादा वहां की बर्फ में दवी हैं जील छोटी हो गई, लेकिन वक्त के साथ इसका रहस्य बढ़ता गया, इतना कि साथ समंदर पार तक कहानी गूँजने लगी रूप कुंड को लेकर कुल पाच शोध हो चुके हैं, जिसमें चार रिसर्च विदेश की टीमों ने किया, जिनेटिक और कार्बन डेटिंग सभी तकनीक इस्तिमाल किये जा चुके हैं, लेकिन अभी तक पता नहीं चला कि कुंड में इंसानी अवशेश मिलने की वज़ह क पड़ी हुई हैं, इसका पता इंडिया के बैगेदिक भी आए थे, फोरन करेंट्री से, अमेरिका से, इंगलेंड से, बहुत सारी बैगेदिक गए थे, तो उन्हें इसका पता अभी भी कुछ है नहीं चला, चोटो मुडर लोकल लोग की स्टोरी है, तो स्टोरी में कोई ब्रॉसर करता है नि, उस लेक क्या हमेसा सपाई चलती है, राजात के पहले फॉरस की ये सब उसकी सपाई करता है, तो फिर भी वहाँ पे नो बहुत सारी हड़ी है लमहे गुजरते जा रहे थे, दूरिया घट रही थी, जंगल पीछे चूट गया सामने घास का लंबा चौड़ा मैदान था, वेदनी बुग्याल कहते हैं इसे, मानने ता है कि आधिकाल में ब्रह्मा ने वेदों की रजना यहीं की थी पेदनी बुग्याल को पुराणों में भी बहुत पवित्र माना गया है, ऐसा कहा जाता है कि यह अस्थान बहुत पवित्र है, इसके पीछे कई वजहें हैं, एक वजह है कि यहां से थीक मेरे सामने बंदर पूच दिख रहा है, बंदर पूच वो अस्थान है, जहां पूच की आग बुजहाई थी, जब उन्होंने लंका में आग लगाई, तो लंका में आग लगाने के बाद वो इसी अस्थान पर आए, बंदर पूच और वहां उन्होंने अपनी पूच की आग बुजहा दी थी और दूसरी तरफ है ब्रह्मताल, जहां ब्रह्मा जी ने वेद की रचना करने से पहले तप करने का फैसला किया था, उसी अस्थान पर नोनने ने तप किया और तप करने के बाद वो बेदनी बुग्याल पहुचे और यहां उन्होंने वेद लिखे यह एक ऐसा सफर था, जिसमें विज्ञान और पुराण दोनों साथ चल रहे थे रास्ते के कई मोड की अपनी पौरानिक कहानी है, जो उस जील के रहसे को धर्म और पुराणों से जोड़ते हैं वो सरोवर त्रिशूल परवत के साय तले सदियों से मोजूद है, जो भगवान शिव के त्रिशूल का एक रूप माना जाता है कहते हैं सत्योग में वहां से कहलाश यात्रा का पौरानिक रास्ता गुजरता था आज नंदा देवी चोटी की यात्रा भी कुंड के करीब से गुजरती है ये सारी कहानी हमें चमोली के वाना गाउं से पता चली थी, जो कुंड के रास्ते का अंतिम गाउं है सफर शुरू करने से पहले, पूरा एक दिन हमने उसी गाउं में गुजारा था बाचीत करके पता चला कि जिस जील के रहसे ने दुनिया भर के व्यज्ञानिकों को उलजा रखा है ये गाउं वाले सालों से उस पर शोध कर रही है जिसका आधार है हमारे वेब और पुरा आजमाईश में हमने ताबर तोड कई सवाल पूछ डाले मसलन वो कुंड कैसे बना और अस्तियां उगलने वाले सरोवर का नाम रूप कुंड क्यूं है जब मापारोती और सिपसंकर बोले नाथ अपने निखंट कैलास की ओर बढ़ रहे थे तिर्शूली नंदा गुंटी की तरफ बढ़ रहे थे अपने सवाल कैलास में ही माना जाता है अपना रूप देखा अपना रूप देखा अपना रूप ऐसे करके ना रूप देखा बोला स्वामी इसमें तुम ना हाँ अपना रूप देख लिया है महाँ पर उन्हें अपना सिंगार के अपना रूप देखा इसलिए वहाँ का नाम क्या पढ़ गया रूप कुंट दावे के मुताबिक कुंड के जन्म का नाता भगवान शिव और कैलाश से है तो हमारा सवाल था कि उसमें अस्थियां क्यों मिलती हैं कहते हैं जील में जो इंसानी अस्थियां दिखती है वो कन्नौज के ततकालीन राजा यशो धवल उनकी रानियों और सैनिकों के हैं जो तेरहमी शताबदी में हिमाले की यात्रा पर निकले थे एक प्राकर्तिक आपता की वजह से कुंड में गिरकर सबकी मृत्य हो गई लेकिन जो हमारे जो हम बानते हैं जो हमारे बुजगों ने बताया गए कि वो देवी देपताओं के ही उच टाम में जो राजा चली थे तो अचानक सा कोई स्लाइडिंग आ गया तही तो वो हड़ियों के बारे में उनको जादा जादा बिसेश मानते हैं बाकि रिसर्ज अ अपने अपनी तरीके से चलती है और आप जानते हैं साइनसे को अपनी तरीके से माना अभी उनके लिए कालपनी की हों। लेकिन वैज्ञानिकों के रिसर्च ने इन सभी दावों की धज्जियां उड़ा दी। लेकिन बाणा गाओं के लोग आज भी अपने दावे पर टिके हैं। बताते हैं कुछ साल पहले गाँवालों की एक दोली वहां रात भर रुकी थी। फिर वहां कुछ ऐसा हुआ जिससे सुनकर हमारे रॉंग्टे खड़े हो गए। तेर रात वहां एक हलचल महसूस की गई थी। वह कोई फैंके जा रहा है या कुछ ऐसा क्या गटना हो रही है। विश्वास और अंध विश्वास विज्ञान और पुरान के बीच एक पतली लकीर होती है। रहस्य समझने और सुल्जाने के चक्कर में बाला कब बदल जाता है पता नहीं चलता। लेकिन हम पूरी तरह सजक थे। पौरानिक कथाओं के साथ हमें व्यज्ञानिक शोध की भी जानकारी थी। सफर में वो मोड भी आया जब हमारी नजरों के सामने त्रिशूल परवत था। कुंड की पौरानिक कथा का सबसे एहन किरतार जिसके नीचे वो रहस्यमई जील मौजूद है। बेदनी बुग्याल से निकलते ही सामने त्रिशूल परवत दिख रहा है। त्रिशूल परवत को लेकर कहते हैं कि यह परवत अगर आपको दिख गया तो समझे कि आप रूप कुंड तक पहुच जाएंगे। इसकी दूसरी कहानी यह है कि भगवान शिव माता पारवती के साथ अभी भी इस स्थान पर रहते हैं। और कहते हैं कि कोई भी यात्रा जब इस पूरे इलाके में होती है तो वो त्रिशूल परवत की तलहटी में जाकर ही खत्म होती है। इस परवत को भगवान शिव के त्रिशूल का रूप माना जाता है। इसके साय तले उस सरोवर की गुथी सालों से अंसुल जी पड़ी है। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े हम सफर के एक एहम मोड पर खड़े थे। कहते हैं कभी यहां से कैलाश परवत का रास्ता जाता था। सत्यूग में लोग इसी मार्ग से महादेव के दर्शन करने जाते थे। भागौलिक बदलाव की वजह से जो दुर्गम होता चला गया। अब केवल खाई और पहाड ही नज़र आते हैं। जंगल के रास्ते को पार करते हुए अब हम पहुंच गए डोलिया धार। डोलिया धार वो जगह है जिसके बारे में कहते हैं कि यहां से पहले कैलाश परवत के लिए रास्ता जाता था। हालांकि समय के साथ अब वो रास्ते नहीं दिखते हैं। लेकिन डावा तो यह भी किया जाता है कि भगवान शिव खुद भी कैलाश परवत जाने के लिए इन रास्तों को ही चुनते थे। रास्ते बदल गए। हालात बदल गए और मुश्किले बढ़ गए। अब चटान और पत्थरों की कठोर दुनिया में थे। जिसे पार करके हम उस कुंड तक पहुंचेंगे। जहां गहराई में मचलिया नहीं, इंसानी अस्तियां पाई जाती हैं। जिसके रहसे को सुलजाने की जिद हमने ठान रखी थी। पहले जंगल, जंगल के बाद वो मैदानी इलाके, जहां सिर्फ घास ही घास है। अब वो सब पीछे छूट गए, यह जो रास्ते हैं इसे चटानी रास्ते गहते हैं। चटान ऐसे ही टूट टूट कर गिर जाते हैं। और इसी बीच से हमें निकल कर रूप कुन तक पहुंचना है। यही रास्ता है। अइराम से। इन चटानों पर पैर रखने में थोड़ी परिशानी भी है। और डर भी लगता है। डर इसलिए क्योंकि अंदाजा बिल्कुल भी नहीं कि यह पत्तर मेरे पैर रखने से हिलेगा या फिर नीचे की तरफ चला जाएगा। जिद और कुंड के बीच फासला घटा जा रहा था। चुनौतियां बढ़ती जा रही थी। तापमान गिर चुका था। पत्रीले रास्ते पैरों को जकड रहे थे। लेकिन दुनिया के सबसे रहस्यमई सरोवर को देखने की उत्सुकता के आगे सभी मुश्किलें छोटी थी। अब यही रास्ता है। बड़े बड़े चटान के छोटे छोटे टुकड़ी और उन तुकड़ों के भीच से उपर की तरफ बढ़ना है। यहां रात के समय में तापमान नीचे के तरफ चला जाता है। जिससे मिट्टी में यहां बहुत ज्यादा नमी आ जाती है। ऐसा लगता है कि ट्रेकिंग स्टिक भी जैसे ही कहीं रख रहे हैं। अगर वो किसी पत्थर के उपर नहीं पड़ा तो सीधे नीचे चली जाती है। और ऐसे रास्तों से हमें तक्रीबन तीन हजार फीट सामने जो आप चोटी देख रहे हैं तीन हजार फीट ऊपर हैं। वहां तक अभी पहुचना है। वहां पहुचने के बाद 500 मीटर का और रास्ता बचेगा। तब हम रूप कुन तक पहुच पाएंगे। फिलाल यहां से जल्द निकलना होगा। क्योंकि यहां बहुत देर तक खड़ा होना बहुत मुश्किल था है। सरोवर की कहानी पूरी दुनिया जानती है। 14 से अधिक देश उस पर रिसर्च कर चुके हैं लेकिन जो रास्ता उस कुंड तक जाता है इसकी जानकारी बहुत कम लोगों को है। यह रास्ते का सबसे कठिन पहाड है जिसे पार करना नामुम्किन हो जाता अगर यह सीडिया ना होती। एक बात आप जानते हैं इन सीडियों को किसी इंसान ने नहीं बनाया यह अपने आप तयार होती है। भूकंप आये चाहे भूस खलन इन पर कोई असर नहीं पड़ता यह जस की तस मिलती है इसी हालत में। इस सीडिय को आप देख रहे हैं। इसे स्टेर अफ गौड कहते हैं भगवान की सीडिय। ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि इसे किसी इंसान ने नहीं बनाया है। यह मैन मेड़ नहीं है। यह सीडियां हर साल अपने आप तूट जाती है और हर साल इसी तरह अपने आप बन जाती है। इसलिए इसे स्टेर अफ गौड का नाम दिया गया है। उस जील की तरह इन सीडियों की भी अपनी एक पौरानिक कता है। लेकिन कुंड के पौरानिक दावों की तरह वैक्यानिकों ने इसे कुदरत का अजूबा बता कर खारिज कर दिया। लेकिन उस जील ने दुनिया भर के साइन्टिस्ट को ऐसा उलजाया कि पांच बड़े रिसर्च के बाद भी कोई नतीजा नहीं निकल पाया। हर शोद के दो ही मक्सद थे। पहला कुंड में इनसानी अस्थियां किसकी हैं। दूसरा सरोबर में अस्थियां कहां से आई। जब वैज्ञानिकों ने रिसर्च शुरू किया। उस समय उनके दिमाग में सरोबर से जुड़ी माननित आई थी। जिसे स्थानी लोगों ने गड़ा था। जिन में कुछ दंत कथाई थी। तो कुछ सुनी-सुनाई बातें। एक मानिता कहती है। कुंड में कन्नौज के राजा और सैनिकों के अवशेश है। दूसरी मानिता के मताबिक वो अस्थियां दूसरे विश्वयुद के जापानी सैनिकों की है। तीसरी वो कुछ तीर थ्यात्री हो सकते हैं जो आपदा के शिकार हो गए। चौथी मानिता कहती है ये भारतिय सैनिकों के हो सकते हैं जो तिबबत सीमा से गश्ट करके लौट रहे थे। पांच मी के मताबिक वो कुंड पहले कब्रगाह था। जहां महामारी से शिकार लोगों को दफ्न किया गया था। पैज्यानिक शोध भले किसी नतीजे तक नहीं पहुँचे। लेकिन जिनेटिक और कार्बन डेटिंग परीक्षण के जो रिपोर्ट आए। उसने एक-एक करके सभी मानिताओं की धज्जियां उड़ा दी। पहला रिसर्च बिटिश टीम ने 50 के दशक में किया। पता चला कि अस्थियां काफी पुरानी हैं। पहले विश्वियुद से भी पहले की। इस रिपोर्ट ने जापानी सैनिकों वाली कहानी खत्म कर दी। साट के दशक में जर्मन वैग्यानिकों ने कोशिश की। जिसने भारतिय सैनिकों और राजा रानी की मानिता को खत्म कर दिया। इस रिपोर्ट के मताबिक, जील में जिन लोगों की अस्थियां हैं, उनकी मृत्यू एक साथ नहीं हुई। उनकी मौत में एक हजार साल से भी ज्यादा का फासला था। इससे भी जादा चौकाने वाली बात ये थी, कि जिनके अवशेश कुंड में थे, वो सभी तुनिया के अलग-अलग इलाकों से थे। रूप कुंड में जो अस्थियां पाई जाती है, उन अस्थियों को लेकर एक रिसर्च में ये पता चला कि जिन लोगों की उस स्थान पर मौत हुई है, वो जेनेटिक रूप से अलग-अलग है। और उन लोगों की मौतों के बीच का जो अंतर है, वो एक हजार साल का या उससे ज्यादा का हो सकता है। जिनेटिक रिसर्च में पता चला कि कुछ अस्थियां डक्षन एशियाई देश के लोगों की थी, तो कुछ यूरोपीय मूल की थी। कुछ के अवशेश तो यूनान में रहने वाले किरीट द्वीप के लोगों जैसे थे। यानि एक हजार या दो हजार साल पहले पूरी दुनिया से लोग उस कुंड पर आते थे। लेकिन क्यों? क्या कोई तीर्थ यात्रा करने? आज भले ही नंदा देवी की यात्रा कुंड के करीब से गुजरती है। लेकिन किसी रिसर्च में 19. सभी के आखरी तक इलाके में किसी तीर्थ यात्रा का पुखता प्रमान नहीं मिलता। फिर विदेशी लोग यहां क्या करने आए थे? कि इन में से कुछ अस्तियां बच्चों की भी है। अस्तियां दिखने लगती है। अस्तिम सफाई चंद साल पहले हुई थी। उसके बाद हम पहले यात्री हैं जो सकुंड पर जा रहे थे। देखते हैं हमें क्या मिलता है अवशेश या साफ जील। हकीकत आज सब के सामने होगी। अगर अस्तियां नहीं मिली तो रहस्य हमसे ही खत्म होगा। अगर अवशेश मिले तो रहस्य का नया अध्याय हमसे ही शुरू होगा। अब चलते चलते हम तक्रीबन सारे 15 से पौने 16,000 फीद की उचाई पर पहुच गए और सामने यह जो पार आप देख रहे हैं काली पहाड़ी इसे चुनार गेट कहते हैं और इस पहाड़ी की तलहटी में रूप कुंड है और यहां से तक्रीबन पांच सौ मीटर की और हम रूप कुंड तक पहुच जाएंगे आओ सासे बेकाबू थी धड़कने बढ़ती जा रही थी जिस कुंड ने पूरी दुनिया को उलजा रखा है जिसकी कहानी हमें खीच लाई थी वो महज चंड कदम की दूरी पर था हमें उसकी पहली ज़लब दिखी जब उसे देखा तो देखते रह गए हमने हिमालय में कई जीलों को देखा है लेकिन इतने बड़े सरोबर से पहली बार पाला पड़ा था सामने यह कितना बड़ा कुंड लग रहा है सतर्क होकर संभलकर सधे कदमों के साथ हम किनारे पहुँचे रूप कुंड तीन तरफ से ग्लेशियर और पहाणों से घिरा था कुंड की सतह पर बर्फ की पतली परत थी और किनारे अस्तियों का ढेर पड़ा था चंद साल पहले की सवाई में ये अस्तिया निकाली गई थी हमने देर तक जील को निहारा अस्तियों को समझा कुछ देर मगजमारी की फिर आश्वस्त हुए कि ये इंसानों के ही अवशेश थे इसे जब मैं हाथ में ऐसे उठा कर देख रहा हूं तो यह बिल्कुल वैसा ही लग रहा है जैसे कोई आमस्तियां होती है ना कोई हड़ी होती है ना यह बिल्कुल वैसे ही है और इसकी जो बनावत है वो बनावत भी ऐसी है जैसे किसी इनसान की हो और वो एक या दो नहीं है इसी जगह पर तकरीवन एक दो तीन चार पाँच है साथ आठ नौ दस इसके बाद तो मैं गिन भी नीचे पाँगा नीचे पानी में भी है और यह यह आप देख रहा है इसे खोपड़ी का हिस्सा बताया जा रहा है कि यह किसी इंसान के खोपड़ी का हिस्सा है और यह कितने सालों से यहां है यह किसी को मालूम नहीं है और इसे जब मैं ऐसे पकड़ रहा हूं और ऐसे आवाज आ रही है जैसे सुखी यूई लकडी से जो आवाज आती है न वैसी आवाज इन अस्तियों से भी निकल कर सामने आ रही है थोड़ा डर था अस्तियों को देख थोड़ी घ्रणा भी आ रही थी कुंड के रहसे को करीब से महसूस करने के लिए इसे चू कर देखना और समझना जरूरी था ये दुनिया के सबसे रहसे में सरोबर का अंत्रिश्चम था कई देशों के वैग्यानिक आ चुके हैं यूँ ही कैसे चूड़ते थे एक ये बहुत ही विचित्र बनावट वाली अस्तियों को देख रहा हूं ये जैसे कोई पुरानी लकडी तूट जाती है ये वैसे ही तूट गई है अब देखने में भी बहुत पुरानी लग रही है इसे देखिए जैसे किसी लकडी को उपर काई जम जाती है वैसे ही सस्ति को उपर काई जम गई है और इस तरफ से ये वैसे ही घिस गई है जो इस बात की गवाही है कि ये अस्तियों बहुत पु लेकिन आज तक किसी को मालूम नहीं चला, ये अस्थियां कहां से आती है, जब इस कुल्ब की साफ सफाई भी हो जाती है, बावजुद इसके ये फिर से ये अस्थियां दिखने लगती है चंद साल पहले ही जील को पूरी तरह साफ किया गया था, अस्थियों को चुन-चुन कर निकाला गया था, जील उपर से साफ दिख रही थी, सतह पर बर्फ की पतली परत थी कहते हैं यही पर्फ जब पिखलती है, तो सरोवर के तल में फिर से अवशेश दिखने लगते हैं, पता नहीं अभी क्या हालत होगी, तब ही एक आवाज गुंजी ये कैसी आवाज थी, शाहिद कोई चिडिया थी हाँ, ये तो किसी चिडिया की आवाज जैसी थी, लेकिन यहाँ, सोला हजार फीट की उचाई पर ये कैसे संभव है, कोई ब्रह्म होगा, हम जील की परताल में जुट गए ये कुन्ड साल के ज्यादा तर महीनों में ऐसे जंई रहती है, ये सच है कि पिछले कुछ सालों में, यहां से लोगों ने अस्तिया उठा कर लेकर चले गए, उन अस्तियों को उठा कर ले जाने के पीछे तरह की कहनिया है, कोई रिसर्च के नाम पर लेकर चला गया, कोई उस तरफ जाना पूरी तरह से मना है, उस तरफ जाने की इजाज़त नहीं है, इस कुंड में जाने की इजाज़त नहीं है, और इस कुंड की गहराई तकरीबन 12 फीट है, और ऐसा माना जाता है कि इस कुंड में सबसे ज़्यादा अस्थिया है, तो फिर आप आसानी से अंदा कर देखते हैं सरोवर में अब अवशेश हैं या नहीं पानी में उतरने की सख्त बना ही है हमने अपने कैमरे को भीजा देखते हैं क्या मिलता है यह क्या जील में तो अभी भी अस्थियों की भरमार थी कुंद तो पूरा साफ कर दिया गया था फिर यह अस्थियां कहां से आई इस द्रिश्च ने हमें चौका दिया था हम दोड़ कर जील के दूसरे हिस्से में पहुँचे तभी वो आवाज फिर एक बार गूची लेकिन हम जील पर टिके रहे बर्फ को तोड़ा तो अवशेश उपर से ही दिखने लगे कुंड के इस हिस्से में जो वर्फ जमी हुई थी उस वर्फ को तोड़ कर मैं जब नीचे देख रहा हूं तो यह भी अस्थिया दिख रही है ये एक साथ कई सारी अस्थियां है ये एक ये पड़ी सी अस्थियां यहाँ दिख रही है ये तो बहुत बड़ी अस्थियां है ऐसे देख पाना संभव भी नहीं है लेकिन ये कैसे संभव है कुंट तो साफ कर दिया गया था एक भी अस्थि नहीं थी फिर ये कहां से आई यही वो रहस्य था जिसने पूरी दुनिया को चौका कर रखा है जिसकी पहली को आज तक कोई नहीं सुलजा पाया वैज्ञानिक भी नहीं ये कोई पहली बार नहीं हुआ पहले भी कई बार सफाई हो चुकी है लेकिन हर बार ऐसे ही अवशेश मिलते रही है लेकिन ये अवशेश आती कहां से है लोगों के मन में सवाल यही आते हैं कि आखिर ये अस्तियां किसकी होंगी ये अस्तियां यहीं क्यों निकलती है इस कुंड के आसपास में बहुत सारी जगें हैं उन जगों पर ये अस्तियां क्यों नहीं निकलती है ये अस्तियां किसकी होंगी इन अस्तियों के पीछे की असल पहानी क्या है ऐसे नजाने कितने सवाल है जो पिछले कई दशक से लोगों के मन में है वेग्यानिकों के मन में है रिसर्च करने वाले लोगों के मन में है लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है हम खंटों कुंड को देखते रहे एक दंत कथा के मुताबिक कुंड से पहले यहां एक कब्रिस्तान था जहां महामारी से मारे गए लोगों को दफ्न किया गया था लेकिन अस्थियों के किसी सैंपल में कोई बैक्तीरिया या जीवानू का पता नहीं चला था यानि अवशेश कुंड की गहराई में भी नहीं है फिर ये हर सफाई के बाद कहां से आ जाते हैं हमारी नजर कुंड को तीन तरफ से घेरे परवत और ग्लेशियर पर पड़ी कहीं ऐसा तो नहीं कि अस्थिया कुंड में नहीं उन ग्लेशियर में है जो बर्फ पिघलने के साथ कुंड में पहुँच जाती है हमने कुंड से थोड़ा आगे जाकर देखा कुछ अवशेश बर्फ में दबे मिले जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो यह अस्थिया दिखनी शुरू हो जाती है मुश्किल से हम कुछी आगे बढ़े और यह अस्थिया दिखनी शुरू हो गई यह सब इसी बर्फ में यह अस्थिया दबी हुई थी एक दो तीन चार जो अस्थिया हमें कुंड की गहराई में दिखी थी और जो अभी बर्फ में दबी मिली दोनों में कोई फर्क नहीं था दोनों ही इंसानों के अवशेश थे जैसे इससे पहले देखा था कि अस्थिया कोई बड़ी थी कोई छोटी थी वैसे ही अभी हमने एक दो तीन चार अस्थिया देखी हम आगे बढ़कर देखते हैं लेकिन आगे कहां तक जाते अब तो त्रिशूल परवत का ग्लेशयर शुरू हो जाएगा वहां ऐसी हालत में जाने का मतलब खुद को मौत के हवाले सौपना ग्लेशयर में बिना तयारी के उतरने का मतलब बर्फ में कब्र बनना लिहाजा हमने अपने मिशन को यहीं रोक पार-बार सफाई के बावजूद कुंड में अस्थियां कहां से प्रकट हो जाती है और हमें आगे ग्लेशर में जो अवशेश मिले थे वो कहां से आए ये हमारा वैसला नहीं महज एक अटकल है कहीं ऐसा तो नहीं कि अस्थियां कुंड में नहीं बलकि उपर के ग्लेशर में हैं जो पिघलने के साथ सरोवर में पहुँच जाती है क्या वैज्ञानिकों को अपनी पड़ताल कुंड से आगे ग्लेशर तक ले जाने की जरूरत है कहीं उस रहसे का नाता इस अजीब आवास के साथ तो नहीं जुड़ा है परबत को ना पेंगे बांदेंगे धर्ती को अंबर की दोरों से सूरज के चेरे से परता हटाना है तुवान आँधी को भी अब चीर के जाना है कुदरत की मुठी से अब जीन लाएंगे हम कुदरत की मुठी से अब जीन लाएंगे हम ध्रिश्यम, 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 ध्रिश्यम झाल झाल